हे गाइस welcome और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज की वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं kumaun University का B.Ed entrance exam 2020 B2 paper solve. B2 यानी कि आपका जो इसमें दो पेपर होते हैं B1 and B2, उसमें से हमने B1 के सारे पार्ट्स देख लिए हैं, जिसमें कि हमने हिंदी सॉल्व कर ली है, टीचिंग एप्टीट्यूड कर लिया है और जीके रीजनिंग का सॉल्यूशन भी देख लिया है। अब जो आपका B.Ed entrance में B2 paper होता है वो आपका एक ऑप्शनल पेपर होता है जो कि आपका ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट पे बेस होता है। जैसे कि अगर आपने बीए या फिर एमए के बेस पर अपना B.Ed entrance exam fill किया है तो वो आपको आर्ट्स ग्रुप का पेपर देंगे। उसी तरह से बीएससी वाले साइंस और आपके कॉमर्स वाले कॉमर्स ग्रुप के एग्ज़ाम को देते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो सेकंड B2 paper होता है उसमें केवल आपसे 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो आपके ग्रेजुएशन के बेसिस सब्जेक्ट पर होते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं कि किस तरह का पेपर 2020 में हमें देखने को मिला था। तो देखिए पहला प्रश्न हमसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से रबर किस प्रकार की वनस्पति से संबंधित है? ऑप्शन है टुंड्रा, हिमालयन, पतझड़ी और उष्णकटिबंधीय सदाबहार। करेक्ट आंसर इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, उष्णकटिबंधीय सदाबहार। अगला क्वेश्चन है, राजा सांसी हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है अमृतसर, लाहौर, भटिंडा, सिरसा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? राजा सांसी हवाई अड्डा स्थित है अमृतसर में। अगला प्रश्न है, हिम झंझावात डैश क्षेत्र की विशेषता है। हिम झंझावात किस क्षेत्र की विशेषता है? ऑप्शंस है भूमध्यरेखीय, उष्णकटिबंधीय, दक्षिण ध्रुवीय जिसको एंटार्क्टिक कह सकते हैं, या फिर शीतोष्ण। करेक्ट आंसर हो जाएगा दक्षिण ध्रुवीय, ध्रुवीय, दक्षिण ध्रुवीय एंटार्क्टिक इसका करेक्ट आंसर होगा, जो कि हिम झंझावात क्षेत्र की विशेषता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, एडवोकेट जनरल की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शंस है राज्यपाल, मुख्यमंत्री, स्पीकर या फिर प्रधानमंत्री। तो एडवोकेट जनरल की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। अगला प्रश्न है, सभी को आर्थिक समानता उपलब्ध करवाना किसका लक्ष्य होता है? ऑप्शंस में दिया गया है कि समाजवाद, प्रजातंत्र, धर्मनिरपेक्षता या फिर संप्रभुता। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? समाजवाद का होता है लक्ष्य कि सभी लोगों को आर्थिक समानता उपलब्ध करवाना। अगला है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसमें पूछा गया है पंचवर्षीय योजना की अवधारणा किस देश के संविधान से ग्रहण की गई है? तो देखिए जो भी आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स हैं उनका जो बी टू पेपर होता है उसमें आपके संविधान से मोस्ट क्वेश्चन बनते हैं, तो आप संविधान को ध्यान में रखना। यहाँ पर आपसे पंचवर्षीय योजना की अवधारणा पूछी गई है कि यह किस देश से ली गई है। ऑप्शन में यूके, आयरलैंड, पूर्व सोवियत संघ और यूएसए है। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा पूर्व सोवियत संघ।
अगला है क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, किसी देश का विकास सामान्यतः निर्धारित होता है। कोई भी डेवलप्ड कंट्री है या फिर डेवलपमेंट पे चल रही है तो वह कैसे निर्धारित किया जाएगा? प्रति व्यक्ति आय से, औसत साक्षरता स्तर से, या फिर आपका जो हेल्थ स्टेटस होता है, लोगों के स्वास्थ्य की स्थिति उससे। तो ये तीनों ही आपके मायने रखते हैं किसी भी देश का विकास निर्धारण करने के लिए। तो उपयुक्त सभी इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट्थ में पूछा है, उत्तराखंड राज्य के किस शहर में उदय शंकर संगीत एवं नाट्य अकादमी स्थित है? ऑप्शन है देहरादून, उत्तरकाशी, अल्मोड़ा और नैनीताल। तो देखिए आपसे आपसे उत्तर उत्तराखंड के भी कुछ क्वेश्चन यहाँ पर आर्ट्स में दिए जाएँगे, वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो अल्मोड़ा इसका करेक्ट आंसर होना है। अल्मोड़ा को उत्तराखंड की सांस्कृतिक राजधानी भी कहते हैं। और साथ ही आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि उत्तराखंड लोक कला संस्थान कहाँ है, वो भी अल्मोड़ा में ही है। और आपको सांस्कृतिक राजधानी भी आपको याद रखना है, अल्मोड़ा में ही है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, कॉमनवेल्थ बैंक किस देश से संबंधित है? कॉमनवेल्थ बैंक किस देश से संबंधित है पूछा है। तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया से संबंधित है। देखिए आप क्वेश्चन नंबर टेंथ आपको न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 से दिया गया है, जिसका पूछा है कि नए पाठ्यक्रम का ढांचा किस प्रकार से तय किया गया है। तो देखिए आपसे शिक्षा से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएँगे और न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 से आपको इस बार भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इसमें क्या हो जाएगा? Five plus three plus three plus four, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, five plus three plus three plus four, option C correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बादलों का वायुमंडल में तैरने का कारण क्या होता है? यानी कि उनका कम क्या, ताप, वेग, दाब या फिर घनत्व। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा उनका कम घनत्व। बादलों में कम घनापन होता है, यानी कि उसके कण जो होते हैं वो दूर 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 मौजूद होते हैं, इसीलिए बादल क्या होते हैं, वायुमंडल में तैरते हैं। अगला प्रश्न देखिए हमसे पूछा है, हमारे राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना है? इस तरह से हमारा राष्ट्रीय ध्वज है, तिरंगा कहते हैं हम इसे, तो बीच में चक्र है और इसकी हमसे लंबाई और चौड़ाई का अनुपात पूछा है। तो लंबाई जो है चौड़ाई की अपेक्षा ज़्यादा है, तो लंबाई आपकी तीन होती है और दो, तो तीन और दो का अनुपात है इसमें। तो देखिए यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो इसमें कहीं पर भी नहीं दिया गया है। तो तीन अनुपात दो, तीन अनुपात दो के रेशियो में होती है हमारे राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई। अब देखिए करेक्ट आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉग जो भारत की हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं, उनका संबंध किस देश से है? ऑप्शंस है संयुक्त राज्य अमेरिका, मैक्सिको, ऑस्ट्रेलिया या फिर न्यूजीलैंड। तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला क्वेश्चन है, गोल्फ खिलाड़ी विजय सिंह किस देश के हैं? गोल्फ खिलाड़ी विजय सिंह किस देश के हैं? भारत, यूएसए, फिजी या फिर यूके। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये है फिजी देश के।
अगला प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक वन आच्छादन वाला राज्य कौन सा है? कर्नाटक, मध्य प्रदेश, असम या फिर अरुणाचल प्रदेश। सबसे अधिक वन आच्छादन वाला राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश। अगला है प्रश्न हमारे पास, किस स्मारक को भारत का राष्ट्रीय स्मारक कहा जाता है? यानी कि नेशनल मॉन्यूमेंट ऑफ इंडिया कौन सा है? लाल किला, राजघाट, इंडिया गेट या फिर गेटवे ऑफ इंडिया। तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा इंडिया गेट, जो कि दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नेशनल गर्ल चाइल्ड डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? भारत में नेशनल गर्ल चाइल्ड डे मनाया जाता है 24 जनवरी को। अगला प्रश्न है, एस विजयलक्ष्मी का नाम निम्नलिखित में से किस खेल में प्रसिद्ध है? ऑप्शंस है बैडमिंटन, शतरंज, टेबल टेनिस और लॉन टेनिस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शतरंज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 19, जिसमें पूछा है भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य का क्रोमाइट के उत्पादन में एकाधिकार है? तो क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। अब देखिए अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार के पहले एशियाई विजेता कौन है बताना है। C V Raman, J C Bose, Mother Teresa या फिर रविंद्रनाथ टैगोर जी। तो देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर, जो कि पहले एशियाई विजेता है नोबेल पुरस्कार के। अब आता है अगला क्वेश्चन, जिसमें पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार श्रीमती किरण बेदी को दिया गया था? तो श्रीमती किरण बेदी को कौन सा पुरस्कार दिया गया था पूछा है, करेक्ट आंसर हो जाएगा रैमन मैग्सेसे पुरस्कार। अगला प्रश्न है, चंबा सुरंग का उद्घाटन किस राज्य में किया जा रहा है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड राज्य में। वी सी राय पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ऑप्शन है शिक्षा, पत्रकारिता, चिकित्सा या फिर पर्यावरण। तो देखिए वी सी राय पुरस्कार दिया जाता है चिकित्सा के क्षेत्र में। अगला प्रश्न है, वन विभाग की एक रिपोर्ट के अनुसार किस पशु की प्रजाति में 29% की वृद्धि दर्ज की गई है? वृद्धि पूछा है ना कि कमी, तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा एशियाई शेर। एशियाई शेरों की जो जनसंख्या है उसमें 29% की वृद्धि यहाँ पर दर्ज की गई है। इसरो स्थापित किया गया था, तो इसरो का आपसे स्थापना वर्ष पूछा है, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें 1969 में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किस जिले में धौली गंगा इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट स्थित है? चमोली, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग और टिहरी। तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा पिथौरागढ़ में, क्योंकि धौली गंगा नदी पिथौरागढ़ में बहती है। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी स्थायी अर्थव्यवस्था ये किसके द्वारा कहा गया? तो यह कथन बताना है किसके द्वारा कहा गया, सुंदरलाल बहुगुणा, सरदार पटेल, लाल बहादुर या फिर अकबर अली। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा या उत्तराखंड के जो प्रसिद्ध पर्यावरणविद हैं सुंदरलाल बहुगुणा जी के द्वारा कहा गया था पारिस्थितिकी स्थायी अर्थव्यवस्था है। अगला प्रश्न है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस है 21 मार्च, 22, 23 या फिर 20 मार्च। तो विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को।
अगला प्रश्न है, उस गवर्नर जनरल का नाम बताइए जिसने सती प्रथा समाप्त की थी। ऑप्शंस है लॉर्ड क्लाइव, कर्जन, बेंटिंक या फिर डलहौजी। तो करेक्ट आंसर इसमें है लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा भारत में सती प्रथा को समाप्त किया गया था। अगला प्रश्न है, वो राज्य जहाँ सबसे अधिक संख्या में कॉटन टेक्सटाइल मिले हैं तो वह कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश या गुजरात? करेक्ट आंसर इसमें है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा सूती वस्त्रों की मिल है। अगला प्रश्न है, संसार की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो यहाँ पर पूरे संसार, वर्ल्ड की सबसे लंबी रिवर पूछा है तो करेक्ट आंसर हो जाएगा नील नदी। अगला प्रश्न है, भारत का पहला जैव आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? जैव आरक्षित यानी कि बायोस्फीयर रिजर्व एरिया सबसे पहला कौन सा है भारत के अंदर? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा नीलगिरी। नीलगिरी ऑप्शन बी में बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान कौन सा कहलाता है? ऑप्शन है खगोल विज्ञान, भूविज्ञान, सेलेनोग्राफी या फिर खगोल भौतिकी। तो करेक्ट आंसर इसमें है option C selenography. Question number thirty four है, किस देश में लिटिल इंडिया गेट नामक संरचना बनाई गई है? इंडोनेशिया, कोलंबिया, श्रीलंका या फिर बांग्लादेश। तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया में एक लिटिल इंडिया गेट जैसा ही एक गेट बनाया गया है। अगला प्रश्न है, हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? उपग्रह पूछा है, ठीक है, प्राकृतिक नेचुरल आपको सैटेलाइट बताना है हमारे पूरे सोलर सिस्टम में। ऑप्शन है टाइटन, कैलिस्टो, गेनीमेड या फिर यूरोपा। तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा गेनीमेड। अगला प्रश्न है, खजुराहो गुफा किस वंश के शासनकाल के दौरान बनाई गई थी? ऑप्शन है मौर्य वंश, चंदेल वंश, गुप्त वंश या फिर चालुक्य वंश। तो खजुराहो जो गुफा थी वो किस किसके शासनकाल में बनाई गई थी? चंदेल वंश के शासनकाल में बनाई गई थी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है पूछा है। ऑप्शंस पे वुड्स डिस्पैच, नई शिक्षा नीति 1986, मैकाले मिनट्स या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा वुड्स डिस्पैच को कहा जाता है भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा। अगला प्रश्न है, विश्व का पहला भारतीय छात्र जिसने लंदन में 2020 में gold in mind sports olympiad जीता। ये आपका करंट अफेयर से क्वेश्चन दिया गया है। इसमें देखिए करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा नीलकंठ भानु प्रकाश। नीलकंठ भानु प्रकाश। अगला प्रश्न है, देश में बाल लिंगानुपात में गिरावट के संभावित कारण क्या है? यानी कि बच्चों की चाइल्ड सेक्स रेशियो में जो है यहाँ पर थोड़ा सा लिंगानुपात पाया जा रहा है तो उसका कारण क्या हो सकता है? कम प्रजनन दर, कन्या भ्रूण हत्या, सरकार से केवल एक बच्चे के लिए प्रोत्साहन। देखिए बताना है हमें कौन सा इसमें ऑप्शन सही होगा तो करेक्ट आंसर इसमें होगा कन्या भ्रूण हत्या के कारण हमारे देश में लिंगानुपात बढ़ता जा रहा है, यानी कि लड़कों का रेशियो ज़्यादा होता जा रहा है और लड़कियों का रेशियो कम होता जा रहा है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कोणार्क सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो भारत का कोणार्क सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? पुरी, नागपुर, भोपाल या मदुरई? करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा पुरी में। नेल्सन मंडेला ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी है? ऑप्शन है आज़ादी के लिए लंबी यात्रा, सीधे दिल से, उपरोक्त दोनों या फिर उनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा आज़ादी के लिए लंबी यात्रा लिखी गई थी नेल्सन मंडेला जी के द्वारा। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध जी के जन्म का प्रतीक चिन्ह क्या है? बोध वृक्ष, कमल, अश्व, चक्र। तो करेक्ट आंसर इसमें क्या हो जाएगा? कमल। कमल है उनके जन्म का प्रतीक चिन्ह। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री में पूछा गया है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य का लक्ष्य निर्धारित किया गया था? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें पूछा है कि कांग्रेस का ऐसा कौन सा अधिवेशन हुआ था जिसमें पूर्ण स्वराज्य का गोल सेट किया गया था? लाहौर अधिवेशन 1929, कलकत्ता अधिवेशन 1920, पटना अधिवेशन 1934 या फिर मद्रास अधिवेशन 1927। तो करेक्ट आंसर इसमें है लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। 44 में पूछा गया है 12 मई 2020 को कोरोना लॉकडाउन पीरियड के दौरान नरेंद्र मोदी द्वारा आत्मनिर्भर भारत मिशन या सेल्फ रिलायंट इंडिया मिशन की घोषणा की गई थी। आत्मनिर्भर भारत मिशन के प्रमुख स्तंभों का हमें चयन करना है कि कौन-कौन से मेजर पिलर्स बताए गए थे उसमें। अर्थव्यवस्था, आधारित संरचना, प्रौद्योगिकी या फिर जीवंत जनसांख्यिकी। तो हमें सही विकल्प चुनना है कि कौन-कौन से इसमें मेजर पिलर रखे गए थे। तो देखिए यहाँ पर जो जितने भी यहाँ पर लिखे हैं वो सभी सही हैं, तो ये सभी प्रमुख पिलर्स थे। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 45 है, निम्नलिखित में से कौन सा पार्क यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में सूचीबद्ध नहीं किया गया है? काजीरंगा, केवलादेव, सुंदरवन या फिर कान्हा। तो यहाँ पर कान्हा पार्क जो है वो आपका यूनेस्को की विश्व धरोहर की सूची में नहीं आता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ से प्रारंभ हुई? कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शंस हैं मथुरा, मेरठ, झांसी या अवध। आप सभी को पता होगा मेरठ से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? ऑक्यूपेशन क्या था उनका? जीने का एक जरिया जो होता है, कृषि, वस्त्र निर्माण, चर्मकला या फिर मत्स्य पालन। तो एग्रीकल्चर ही उनका सबसे पहला और मुख्य व्यवसाय था।
अगला प्रश्न आता है, हिंदू विधवा पुनर्विवाह एक्ट कब पारित हुआ? देखिए आपसे सती प्रथा का भी पूछा गया इसमें और हिंदू विधवा पुनर्विवाह एक्ट भी पूछा गया। ये सभी क्वेश्चन आपको लूसेंट की बुक में मिल जाएंगे, आप वहां से पढ़ सकते हैं। तो देखिए करेक्ट आंसर इसमें क्या हो जाएगा, अठारह सौ छप्पन में हुआ था यह एक्ट पारित। अगला प्रश्न पूछा गया है, पाँच जून को मनाया जाता है। पाँच जून को कौन सा दिवस मनाते हैं? श्रम दिवस, पर्यावरण दिवस, पृथ्वी दिवस या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। पर्यावरण दिवस, इन्वायरमेंट डे मनाया जाता है पाँच जून को। अब हमारे पास आखिरी प्रश्न बचा है जो कि है, निम्नलिखित झीलों में से कौन सी नमकीन पानी की झील है? सांभर, वुलर, डल या फिर गोविंद सागर। तो नमकीन पानी की झील कौन सी है? सांभर झील। तो फ्रेंड्स ये हो गया आपके बीएड एंट्रेंस एग्जाम 2020 का एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व, जिसमें कि हमने बी टू वाले ऑप्शन पेपर का आर्ट साइड का एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया। I hope आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आपसे 50 क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं और किस लेवल का आपका ये क्वेश्चन पेपर बनता है। आप सभी को ऑल द बेस्ट अपने आने वाले बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, शेयर के साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।